बाबा विश्वनाथ की नगरी बनारस से आपका स्वागत है study with team Banaras channel पर। आज के इस वीडियो में हम लोग 69th BPSC में पूछे गए पॉलिटी के क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। आपके सामने पहला प्रश्न है कि कॉलेजियन प्रणाली के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला दिया है कि सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियन एक पांच सदस्यीय निकाय है जिसकी अध्यक्षता भारत के मौजूदा मुख्य न्यायाधीश सीजेआई करते हैं और उस समय इसमें न्यायालय में कार्यरत चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल होते हैं। दूसरा दिया है कि संसद ने विधि द्वारा कॉलेजियन प्रणाली का आरंभ किया है। तीसरा दिया है उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियन प्रणाली के माध्यम से की जाती है। चौथा वाला ऑप्शन दिया है कि कॉलेजियन प्रणाली की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में न्यायाधीश पी एन भगवती के ऐतिहासिक फर्स्ट जज मामले के उपलक्ष्य में की गई थी। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन सही है, केवल एक, एक दो, तीन चार या फिर एक और तीन। तो सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि आखिर ये कॉलेजियन प्रणाली होता क्या है। तो देखिए इसी के जरिए जो हमारा हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट है, इनके जजों की नियुक्ति और ट्रांसफर किया जाता है। और जो पैनल बनता है तो पैनल में एक हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रहते हैं, सीजेआई रहते हैं, उनके साथ ही चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश जो पैनल रहता है उसमें शामिल रहते हैं। और जो कॉलेजियन प्रणाली है इसके बारे में हमारे संविधान में कहीं पर भी नहीं कहा गया है। तो इस हिसाब से देखें तो जो पहला वाला ऑप्शन है जिसमें कहा गया है कि जो हमारे मुख्य न्यायाधीश और चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल रहते हैं पैनल में, ये वाला बात सही है। और दूसरा देखिए दिया है कि संसद में विधि द्वारा कॉलेजियम प्रणाली का आरंभ हुआ था, तो हमारे संसद में या हमारे संविधान में कॉलेजियम सिस्टम के बारे में कहीं पर दिया नहीं है। और तीसरा वाला ऑप्शन जो दिया है कि जो हमारा हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीशों की नियुक्ति इसी कॉलेजियम प्रणाली के माध्यम से की जाती है, ये बात सही है। तो इस हिसाब से आप देखेंगे तो पहला वाला ऑप्शन और तीसरा वाला ऑप्शन सही है, इसलिए यहाँ पर जो डी वाला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। और अगर हम लोग बात करें कि अभी करेंटली हमारा सीजेआई कौन है, मुख्य न्यायाधीश कौन है, तो डी वाई चंद्रचूड़ जी हैं, जो कि पचासवें नंबर के हमारे मुख्य न्यायाधीश हैं। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पर पूछा है कि भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। पहला दिया है कि इसने प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता। दूसरा दिया है कि इसने संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य जोड़े। तीसरा दिया है इसने नए निदेशक तत्व जोड़े, यानी अनुच्छेद उनतालीस ए, अनुच्छेद तियालीस ए, अनुच्छेद सैंतालीस। या फिर चौथा वाला ऑप्शन देख लेते हैं। तो यहाँ पर दिया है तो इसके द्वारा राष्ट्रपति को चुनाव आयोग के परामर्श से राज्य विधानसभाओं मंडलों के सदस्यों को अयोग्य घोषित करने का अधिकार प्रदान किया गया है। आपको बताना क्या है कि उपर्युक्त में से कौन सा गलत है, इस चीज को ध्यान से पढ़िएगा, कौन सा गलत पूछा है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि जो हमारा बयालीसवां संविधान संशोधन था तो इसमें तो तीन शब्द जोड़े गए थे हमारे प्रस्तावना में, तो पहला वाला सही हो गया कि समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता, तीन शब्द जोड़े गए थे।
और जो दूसरा दिया है कि इसने संविधान में आठ मौलिक कर्तव्य, तो आठ मौलिक कर्तव्य नहीं बल्कि दस मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे हमारे बयालीसवें संशोधन से। और जो ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य है वो कब जोड़ा गया था? तो छियासीवें संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। तो दूसरा वाला तो गलत हो गया। और तीसरा वाला भी हमारा गलत है, जो इसमें लिखा है कि इसने नए निदेशक तत्व जोड़े उनतालीस से, तिरालीस से और सैंतालीस, तो दो और तीन गलत हो गया। और जो चौथा वाला दिया था ये वाला सही था। तो यहाँ पर पूछा था कि कौन सा गलत है, तो हमारा दो और तीन गलत है, तो सी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि किसी समुदाय को अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी के रूप में घोषित करने के लिए आवश्यक विशिष्टताएं क्या हैं। ऑप्शन दिया है आदिम लक्षणों के संकेत, विशिष्ट संस्कृति, बड़े पैमाने पर समुदाय के साथ संपर्क में शर्म, या फिर पिछड़ापन एवं भौगोलिक अलगाव। तो देखिए ये चारों क्राइटेरिया होता है किसी को भी किसी भी जाति को अनुसूचित जनजाति में जोड़ने के लिए। तो देखिए उपर्युक्त सभी मतलब डी वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के विचार का संदर्भ किस देश से लिया गया है। तो मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? तो संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए से लिया गया है। वहीं पर अगर बात करें मौलिक अगर कर्तव्य पूछ देता तो यूएसएसआर मतलब रसिया से लिया गया है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता को समाप्त कर दिया गया था? अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सत्रह या फिर बाईस। इसका सही उत्तर है अनुच्छेद सत्रह। अस्पृश्यता मतलब अनटचेबिलिटी। पहले जमाने में छुआछूत बहुत ज़्यादा होता था कि अगर कोई छोटी बिरादरी का लोग है तो जो बड़ी बिरादरी के लोग होते थे उनके साथ काफ़ी भेदभाव करते थे। तो उसी अनटचेबिलिटी था, मतलब किसी सामान को अपने छूने नहीं देते थे या अपने पास बैठने नहीं देते थे। तो अगर बात करें अस्पृश्यता को समाप्त किस अनुच्छेद द्वारा किया गया था, तो अनुच्छेद सत्रह द्वारा। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पूछा है कि उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या निर्धारित करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसके पास है? तो यह राष्ट्रपति के पास होता है। ए वाला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पांचवी अनुसूची किस विशिष्ट समूह के लोगों के शासन और हितों की सुरक्षा से संबंधित है? तो यह अनुसूचित जनजाति एसटी से संबंधित है, जो पांचवी अनुसूची है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पर पूछा है कि भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने किस या फिर किन मुकदमों में सर्वप्रथम संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत दिया था, मतलब डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर। तो इसका सही उत्तर है केशवानंद भारती बनाम केरल सरकार। थोड़ा सा समझ लेते हैं कि यह मूल ढांचे का सिद्धांत है क्या। तो हम लोग जानते हैं कि संविधान में बार बार संशोधन होते रहता है। जैसे अभी कुछ देर पहले ही हम लोगों ने देखा था कि जो बयालीसवां संशोधन है उसमें हमारे प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़ दिए थे, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता।
लेकिन जो मूल ढांचे का सिद्धांत कहता है कि हमारे संविधान का जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो मूल सिद्धांत है, उसमें संशोधन नहीं कर सकता है। जैसे संविधान हमारा कहता है कि हम लोग एक लोकतांत्रिक देश हैं, तो कोई ऐसा नहीं कह सकता है कि संविधान में संशोधन करके उसको हटा दे कि भारत एक लोकतांत्रिक देश नहीं रहेगा। तो इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, केशवानंद भारती बनाम केरल सरकार। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहां पर देखिए दिया है कुछ राजनीतिक दल दिया है और उसका स्थापना वर्ष दिया है। आपको बताना है कि कौन सा राजनीतिक दल कब हुआ था। तो देखिए बात करें जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है तो कब हुआ था, 1964 में हुआ था। इसी तरीके से अगर हम लोग बात करें बहुजन समाज पार्टी की तो उन्नीस सौ चौरासी में हुआ था। और जो ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस है ये सबसे लेटेस्ट वाला है, तो यहाँ पर उन्नीस सौ अट्ठानवे हो जाएगा। और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी कब आया था, तो 1925 में आया था। तो देखिए पहले अगर पूछेगा भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी तो 1925 में आया था, और उसके बाद भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो मार्क्सवादी वाला है 1964 में आया था। इस हिसाब से मिला लेते हैं हम, हम लोग। तो ये देखिए जो पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पहले का एक हो गया जो मार्क्सवादी वाला है उन्नीस सौ चौंसठ में, बी का दिया है तीन, मतलब जो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी है वो किससे है 1925 में हो जाएगा, बहुजन समाज पार्टी चौरासी में और तृणमूल कांग्रेस वाला अट्ठानवे में। तो अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न पूछा है कि किस या फिर किन अनुच्छेद के अंतर्गत अध्यक्ष सदन के किसी सदस्य को उसकी मातृभाषा में बोलने का इजाजत दे सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अनुच्छेद 120 ए। ठीक है, इस तरीके से देखिए हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन थे काफी अच्छे से डिटेल में डिस्कस कर लिया है। अगर आपको यह पेपर चाहिए तो हमने अपने टेलीग्राम पे इसे अपलोड कर दिया है, वहां से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।